हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। भारतीय रेलवे में लंबी दूरी की ट्रेनों में हमें बहुत से कोच देखने मिलते हैं और इन सभी कोचों को खींचने के लिए एक पावरफुल इंजन ट्रेन में लगा होता है। तो आज इस video में हम यह जानेंगे कि ट्रेन के इंजन में कितने सिलिंडर होते हैं और कितने cc का इंजन होता है। तो इस video के अंत तक बने रहिए और video शुरू करने से पहले जल्दी से इस video को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। एक ट्रेन के इंजन में 6 से 16 सिलेंडर होते हैं। 6 सिलेंडर पुराने W D S four, W D S six बड़ी लाइन के शंटिंग लोको और Y D M four metre gauge line के मेन लाइन एक्सप्रेस या मालगाड़ी के लोको में होता है। 12 सिलेंडर W D M one loco में प्रयुक्त होते थे, जो सन 2000 आते आते बंद हो गए। इन्हें अब राष्ट्रीय रेल म्यूजियम मतलब एन आर एम में देखा जा सकता है। इस दृश्य में हम W D M one loco देख सकते हैं। 16 cylinder W D M two, W D M four series के बड़ी लाइन एक्सप्रेस या मालगाड़ी के लोको में होता है। डब्ल्यू डी एम टू लोको पर एक नज़र डालते हैं और इसके खुले हुए इंजन को यहाँ देखें। डीजल लोको के इंजन की क्षमता cc में होती है। इसके एक सिलेंडर की कैपेसिटी होती है दस हज़ार नौ सौ इकतालीस cc, यानी एक औसत कार के इंजन के 1500 cc का सात गुना। जी हाँ, एक सिलेंडर ही कार के पूरे इंजन का सात गुना। सो 16 सिलेंडर में कार का 112 गुना, जो लगभग एक लाख पचहत्तर हजार cc होगा। बड़े इंजन की क्षमता को cc नहीं बल्कि लीटर में व्यक्त करते हैं, मतलब एक लीटर बराबर एक हजार cc होगा। सो डीजल लोको के इंजन के एक सिलेंडर की क्षमता होगी दस हजार नौ सौ इकतालीस cc बराबर दस दशमलव चौरानवे लीटर होगी, यानी 16 सिलेंडर के पूरे इंजन की क्षमता 175 लीटर। आपने खुला इंजन देख ही लिया, अब इतने बड़े 16 सिलेंडर इंजन को फाइनल तैयार असेंबल्ड रूप में देखें कितना भीमकाय है। लगभग एक पूरे ट्रक के बराबर अकेले इंजन ही। यांत्रिक और ऑटोमोबाइल इंजीनियर एवं भौतिकीविद हेतु पूरक जानकारी। एक सिलेंडर का बोर मतलब व्यास 9 इंच होता है और स्ट्रोक साढ़े दस इंच होता है। हम आशा करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि ट्रेन के इंजन में कितने सिलेंडर होते हैं और कितने cc का इंजन होता है। अगर आज की video में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर भारतीय रेलवे से जुड़ी सभी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।